नमस्कार, इस YouTube channel पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। एक सज्जन जो यात्रा के दौरान हमारे सम्मुख आए, ये टिहरी गढ़वाल से हैं और पौड़ी गढ़वाल के क्षेत्र में भिक्षाटन हेतु भ्रमण करते हैं। ये यह भ्रमण पौड़ी गढ़वाल में क्यों करते हैं, इसकी क्या मान्यता है, इस संदर्भ में कुछ यथाशक्ति इनसे चर्चा हुई है। तो आप भी जानिए कि इस यात्रा का क्या महत्व है, इस भ्रमण का क्या महत्व है। तो आइए सीधे उन्हीं से जानते हैं इस भिक्षाटन का महत्व, परंपरा। हेलो, हाँ, नमस्कार, आप सभी को स्वागत है ये चैनल में। आज हमारे बीच उपस्थित छिन आप आप परिचय में आपके मुख से जानना चाहो और ये जो आप आज आया छिन यहाँ बारे में भी ये हमार उत्तराखंड तक लोक परंपरा छ।
जी।
तुम्हें जानना चाहो कि यह लोक परंपरा आप द्वारा जब हम तो पता चले तो लोगों तभी पता चल।
जी।
तो ये चीज़ आप अपन परिचय दगड़ थोड़ा हमारे दर्शकों तक बताना।
गुरुजी मेरा नाम है देवेंद्र प्रसाद गैरोला, ग्राम मुखीम, पोस्ट ऑफिस मुखीम, जिला टिहरी गढ़वाल, प्रतापनगर ब्लॉक।
जी।
जी हम ये वजह से होना कि हमारे सेम नागराज जो छो ना, ये जो है गंगू रमोला एक राजा था वहाँ का, तो इसलिए जो है वो यहाँ से डांडा नागराज जो आपका पौड़ी में है, बनारस पट्टी में पड़ता है ये, तो यहाँ से जो है श्री कृष्ण भगवान गए थे और उस वो मोहित हो गए थे वहाँ उस जगह देख के।
जी।
और गंगू रमोला ने जो है वो कई बार गया, साधु का रूप में, ब्राह्मण का रूप में, कई रूप में गए, पर लेकिन गंगू रमोला ने उसको जो है जगह नहीं दी।
जी।
तो इस वजह से जो है उसका वो श्राप है मानो या वरदान मानो या जो भी आप कहेंगे, तो ये जो है जो सेम मुखीम के पंडित लोग हैं, चाहे वो गैरोला हो, चाहे वो सेमवाल हो, चाहे अन्य कोई जाति के भी हो, वो जो है भिक्षा रटन के लिए जो है आपके पौड़ी क्षेत्र में जो है भिक्षा रटन के लिए आते हैं। दस पंद्रह दिन वो भिक्षा रटन में फिर वो अपने कारोबार में चले जाते हैं।
जी।
बस ये काम है।
तो मतलब मान्यता है कि जो नागराजा थे वो वहाँ आए थे और वहाँ उनको स्थापित करना था, तो जो गंगू रमोला जी थे उन्होंने स्थान नहीं दिया, जिसकी वजह से थोड़ी सी नाराज़गी सी गांव वालों को लगी और उससे मुक्ति के लिए, उससे छुटकारा पाने के लिए वो कहीं हमारे परिवार को हमारे घर गृहस्थी में थोड़ा अशांति पैदा ना कर दें, इसलिए अपने उन चीज़ों को दूर करने के लिए आप ये भिक्षाटन करते हैं।
जी। जी। नहीं। जी। ये हम इसमें जी हम ये करते हैं जी।
तो ये इस तरह से हमारी जो पुरानी परंपराएँ हैं वो भी जीवित रहती हैं और थोड़ा सा आदमी उनके नीचे एक भगवान के तरफ़ आराध्य हो जाता है।
परम जी जी। बिल्कुल आस्था बन जाती है।
आस्था बनी रहती है थोड़ा सा कई चीज़ें आप यहाँ आ रहे हैं तो नए नए गाँव भी देख रहे हैं।
जी जी जी। कई कई भले लोग भी मिलते हैं, बुरे लोग भी मिलते हैं, सज्जन आदमी भी मिलते हैं, कई प्रकार के मिलते हैं। ये संसार बहु बेचारा बहु प्रकार का है, कई लोग हैं है कि नहीं?
जी जी जी। जी। तो आप पूरे पौड़ी में भ्रमण करते हैं या कहीं और भी?
ना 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 ना, केवल ये नैनी डांडा ब्लॉक।
तो मतलब आपके जो मुखिया में उनके पास बंटे हुए हैं कि जैसे आप
जहाँ हमारा देख रखा है मतलब नहीं नहीं, ऐसा है गुरु जी की जहाँ किसी का देख रखा है, माना आपका यहाँ देख रखा है तो आप जो है अपने दो तीन आदमी को लेके इस क्षेत्र को घूम सकते हैं। या किसी और भाई का द्वारी खाल ब्लॉक या जेरी खाल ब्लॉक या रिखणी खाल ब्लॉक या मतलब कई ब्लॉक है ना तो इसमें आप कहीं भी भ्रमण कर सकते हैं। जैसे कि पौड़ी में जो नए लड़के हैं वो तो मोटरसाइकिल में आते कोटद्वार और पौड़ी और श्रीनगर, वो तो यहीं घूमते, वो अपनी गाड़ी लेके दस पंद्रह दिन भ्रमण करते चले जाते।
तो पूरे पौड़ी में घूमने का आदेश है या किसी क्षेत्र विशेष में कि नैनी डांडा जाना है?
नहीं नहीं, कहीं भी जा सकते हैं।
पूरे पौड़ी में।
हाँ कहीं भी जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि वहाँ जाना ही जाना है, कहीं भी जा सकते हैं।
अच्छा तो जितने लोग वहाँ हैं उन्होंने अपने अपने लिए तय कर रखे हैं कि भाई हमने नैनी डांडा देखा है तो हम हम हमारे परिवार वाला नैनी डांडा की तरफ़ से भिक्षाटन कर लेंगे जिन्होंने द्वारीखाल की तरफ़ कर रखा है वो द्वारीखाल की तरफ़ तो इस तरह से।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हम वहीं बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल सही है।
तो अभी आप जैसे बुज़ुर्ग ही इस परंपरा को निभा रहे हैं या जो जवान है जैसे हम जैसे लोग हैं बच्चे हैं वो भी इस परंपरा को निभा रहे हैं?
जी। जी जी। नहीं, निभाते हैं निभाते हैं।
अच्छा निभाते हैं।
वो आते, नहीं कह रहा हूँ मैं कि आते हैं और दस पंद्रह दिन बाजारों की जगह जो है किया उन्होंने अपनी गाड़ी है, दो दिन कोटद्वार रह गए, दो दिन लैंसडाउन रह गए, दो दिन सतपुली रह गए, दो दिन पौड़ी चले गए, दो दिन श्रीनगर और श्रीनगर से घर।
जी मतलब अभी भी आपकी तरफ़ से जो पुरानी पीढ़ी है उस वो तो इस मान्यता के साथ पूरी आस्था से जुटी हुई है और आप नई पीढ़ी भी आपका साथ दे रही है।
हाँ। साल
यानी उनके अंदर भी ये संस्कार हैं ये पूरी जो हमारी धरोहर है वो ज़िंदा है और अभी ज़िंदा रहेगी।
संस्कार है। जी जी जी
ठीक है तो आप ये नैनी डांडा के कमांदा ग्राम के जितने भी लोग हैं इनके लिए थोड़ा सा आशीर्वाद और ये बच्चे जो या हम हैं जो कुछ भी उनके लिए आशीर्वाद के दो शब्द।
जी। जी जी। भगवान आपको जो है सतबुद्धि दे, आपके परिवार को, आपके घर को, आपके बाल बच्चों को, कुटुंब परिवार को सुख चैन रखे।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
धन्यवाद जी आपका।
धन्यवाद।
दीदा अपन भी कुछ बुनना है।
चलो ठीक है गुरु जी।
जी जी धन्यवाद।
ठीक है।